Hello everyone, welcome back to my channel. तो आप में से एक स्टूडेंट की रिक्वेस्ट थी कि Invertebrates में Gills के बारे में एक वीडियो बनाई जाए, तो here it is. इसके अंदर हम पॉलीकीट्स के अंदर Gills किस तरीके के दिखते हैं या रेस्पिरेशन में कौन से ऑर्गन्स हेल्प करते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। अकाइनोडर्मेटा में कौन से होते हैं वो भी बताऊंगी, मोलुस्का में कौन से होते हैं वो भी, और क्रस्टेशियंस में क्रैब्स वगैरह में किस तरीके के होते हैं वो भी आपको बताऊंगी। तो without further ado let's get started. सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि Gills होते क्या हैं। तो Gills बेसिकली इवेजिनेशंस होती हैं बॉडी सरफेस की। तो बॉडी सरफेस पे कुछ ऐसी एक्सटेंशंस जो कि रेस्पिरेशन में गैशियस एक्सचेंज में हेल्प करेंगी, ठीक है। जो भी थिन वॉल्ड एक्सटेंशंस होती हैं बॉडी सरफेस की वो गिल कहलाई जा सकती हैं जब तक कि वो एनवायरमेंटल मीडियम के सराउंडिंग्स के कांटेक्ट में हैं और गैस एक्सचेंज में हेल्प कर रही हैं, ठीक है। तो ये एक प्री रिक्विजिट है किसी भी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को गिल कहने के लिए। नेक्स्ट आपको पता होना चाहिए कि Gills जो होते हैं मेनली वाटर ब्रीदिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स में ये देखने को मिलते हैं जहाँ पे ये, अ, जो भी ब्रीदिंग की प्रोसेस है उसे कैरी आउट करने में मदद करते हैं। अब अगर हम बात करें पॉलीकीट्स की, तो पॉलीकीट्स के अंदर किस तरीके से ये पूरी प्रोसेस होती है एंड Gills कैसे दिखते हैं, तो कुछ इस तरीके का डायग्राम मैंने आपको बना के दिखाया हुआ है। ये आप देख सकते हो कुछ टफ्ट है बेसिकली, बहुत सारा ग्रुप बोल सकते हो आप इसे, ग्रुप है बहुत सारे छोटे-छोटे फिलामेंटस एक्सटेंशंस का, ऐसा ही स्ट्रक्चर होता है जो कि पॉलीकीट्स के मेंबर्स में देखने को मिलता है और ब्रीदिंग में हेल्प करता है। नेरिस के केस में जो कि एक एक्वेटिक वॉर्म है, इसके अंदर पैरापोडिया होते हैं, आपको पता होगा, तो फॉल्स फीट की तरह होते हैं, तो फीट लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। उन्हीं के ऊपर फ्लैप लाइक कुछ सेगमेंट्स के, अ, ऊपर आपको देखने को मिलेगा इस तरीके का एक्सटेंशंस। इसके अलावा ब्रोंकियल टफ्ट्स भी देखने को मिल सकती हैं, जैसे कि आपको ये दिख रही हैं, तो ब्रोंकाई की बनी हुई भी दिख सकती हैं और ये फीडिंग रेस्पिरेशन दोनों में मदद करती हैं। तो इस तरीके के स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिल सकते हैं पॉलीकीट्स के मेंबर्स में, ये गिल की तरह ही फंक्शन करते हैं। अगर हम अकाइनोडर्म्स की बात करें तो जिनमें स्टारफिशेस वगैरह आती हैं, इनके अंदर आपको पता होगा ट्यूब फीट होता है जो मूवमेंट में मदद करता है, बट इसके अलावा सिलोमिक Gills भी होते हैं। तो सीलम जो भी इनकी बॉडी कैविटी होती है वहाँ पे Gills प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये Gills करते क्या हैं सीलम वाले एरिया में, तो सीलम के अंदर जो भी फ्लूइड होता है उसे सी वाटर के कांटेक्ट में लाते हैं ताकि सी वाटर के अंदर जो भी गैसेस हैं उन्हें बॉडी के अंदर जो भी गैसेस हैं उनसे एक्सचेंज किया जा सके। तो इसमें मदद करते हैं ये, रेस्पिरेटरी ट्री लाइक दिखते हैं ये। तो इस तरीके का ये अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो ट्यूब फीट जैसे ये वाला एरिया है, इस एरिया को मैग्नीफाई करके देखोगे तो इस तरीके की मेम्ब्रेनस एक्सटेंशंस ये होती हैं।
अगर हम मोलस्का की बात करें जिसमें स्नेल्स वगैरह आती हैं, अलग-अलग आते हैं एक्चुअली मोलस्का के अंदर स्नेल्स भी आते हैं, सिफेलोपॉड्स भी आते हैं, क्रस्टेशियंस भी आते हैं, वो मैं अभी आपको बताऊंगी। तो मोलस्का जो होता है इसके अंदर स्नेल्स की जब तक हम बात कर रहे हैं, इस तरीके का स्नेल आपको दिखता है। स्नेल के अंदर Gills जो होते हैं इस पर्टिकुलर एरिया में होते हैं, तो माउथ के ऑपोजिट साइड पे होंगे और ये इस तरीके के लीफ लाइक स्ट्रक्चर जो है फॉर्म करते हैं, ठीक है, और मेंटल कैविटी के अंदर सिचुएटेड होते हैं। अगर आप सिफेलोपॉड्स की बात करोगे जिसमें ऑक्टोपस और स्क्विड वगैरह आता है, इनके अंदर फेदरी Gills होते हैं, फेदर लाइक, एंड उन्हें जाना जाता है कि वो जो भी चैम्बर के आ-, अंदर, अ, ऑक्सीजन आ रही है उसका 60 टू 80% अ, ऑक्सीजन उसकी एक्सट्रैक्ट करने के काबिल होते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी एफिशिएंसी है इनकी, लगभग 60 टू 80% एफिशिएंसी ये शो करते हैं। वैसे ही अगर एक और कैटेगरी जो मोलस्का की है जिसे क्रस्टेशियंस बोलते हैं, क्रैब्स वगैरह, इनके अंदर अगर हम देखें तो इनके अंदर बोला जाता है कि Gills जो हैं प्रोटेक्टिव चैम्बर्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं एंड इनकी ऑक्सीजन यूटिलाइजेशन एफिशिएंसी जो होती है वो अप टू 70% होती है, उससे ज़्यादा नहीं। और जो भी गिल एरिया होता है वो fast moving crabs and slow moving crabs के अंदर डिफर करता है। फास्ट मूव करने वाले जो भी क्रैब्स होते हैं उनके अंदर गिल एरिया ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू स्लगिश वाले या स्लो मूविंग वाले क्रैब्स। इस तरीके का आपको एक क्रैब दिखेगा, ये उसकी आई बॉल है, ये उसका बाहर का पूरा स्ट्रक्चर है। तो इसके अंदर कुछ इस तरीके के पिरामिड लाइक या कोन लाइक कुछ चीज़ें आपको दिखेंगी। ये सारी गिल चैम्बर्स होते हैं और इन्हीं के अंदर एक्सटेंशंस होती हैं Gills, ठीक है। और इन्हीं के थ्रू जैसे इस साइड से वाटर जो भी होगा वो अंदर आएगा और जो भी उसके थ्रू गैशियस एक्सचेंज है वो होके गिल चैम्बर के थ्रू वो वाटर होके और फिर बाहर निकल जाएगा, गैसेस जो हैं वो एब्जॉर्ब हो जाएंगे। गिल कुछ इस तरीके का दिखता है इनके अंदर। ये लैमेले आपको दिख रहे हैं, ये दो लैमेले हैं और बीच में सेंट्रल एक्सिस है जैसे कि आपको स्ट्रक्चर में दिखाया हुआ है। अब अलग-अलग टाइप के Gills होते हैं, जैसे एक आपको यहाँ अलग-अलग बताया हुआ है, phyllo branch, dendro branch and tricho branch. क्या डिफरेंस होता है तीनों में? फाइलो ब्रांच जो होता है इस तरीके का होता है, दो लैमेले होते हैं, एक सेंट्रल एक्सिस ये दिख रहा है आपको, एंड लैमेले लीफ लाइक होते हैं और दो रोज में, दो रोज में जैसे यहाँ दिख रही है, ये मार्क जो मैंने करी, इन दो रोज में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, उसे फाइलो ब्रांच बोलते हैं, लीफ लाइक। एक होता है डेंड्रो ब्रांच, इसके अंदर क्या होता है, जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा होगा डेंड्रो ब्रांच इस तरीके का होगा, सेंट्रल एक्सिस इस तरीके की होगी और ये गिल फिलामेंट होते हैं इसके ऊपर बहुत सारे, तो ये जो लाइंस बनी हुई हैं सारी गिल फिलामेंट है, तो इस तरीके का होता है। तो लैमेले लीफ लाइक होता है, ये सारा लैमेले है ये ये वाला रीजन, और ये लीफ लाइक होता है और उसके ऊपर गिल फिलामेंट्स जो होते हैं वो अटैच्ड होते हैं। वैसे ये एक ट्राइको ब्रांच भी होता है जिसके अंदर एक सेंट्रल एक्सिस होता है और उसके ऊपर गिल फिलामेंट्स इस तरीके की एक्सटेंशंस जो हैं वो देखने को मिलती हैं। तो ये अलग-अलग टाइप के गिल्स होते हैं जो कि आपको डिफरेंट Invertebrates में देखने को मिलते हैं। I hope you like this video. Thanks for watching. Bye bye.